हेलो बच्चों, नमस्कार। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Agro Tech Study में। और बच्चों, मैं हूं अरविंद यादव। ट्वेल्थ Agriculture के छात्रों के लिए बड़ी खुशखबरी है। ट्वेल्थ Agriculture का संपूर्ण कोर्स हमारे जो एप्लीकेशन है Agro Tech Study, इस पर आपका आ चुका है। और बच्चों, ट्वेल्थ Agriculture के जितने भी छात्र हैं, यदि वो बड़े-बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट में नहीं पढ़ सकते हैं तो उनके लिए हमारा जो एप्लीकेशन है Agro Tech Study, यहाँ पर आपको पूरी तैयारी कराई जाएगी बहुत अच्छे तरीके से, जिसकी फ़ीस ना के बराबर है। बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट हैं जो कि ऑफलाइन में बच्चों को ज़्यादा दिक्कत आती है, बच्चों को दस दस बारह बारह हज़ार रुपये फ़ीस देना पड़ता है, तो उनमें अब पढ़ने की आपको आवश्यकता नहीं है। हम आपको अपने एप्लीकेशन के माध्यम से कंप्लीट वीडियो, कंप्लीट नोट्स, एक एक चैप्टर के पूरे नोट्स कंप्लीटली हम आपको दे रहे हैं। तो बच्चों, आप हमारे डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दे रखी है, वहाँ से आप लोग एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें और पूरी तैयारी स्टार्ट कर दीजिएगा, ठीक है ना। बहुत सारे बच्चे हमसे जुड़ चुके हैं, उनसे बस इतना ही कहना चाहूँगा कि आप जुड़ चुके हैं, आपने कोर्स परचेज कर लिया है और पढ़ाई आपने स्टार्ट कर दी है, तो नोट्स बनाना ना भूलें, अपने नोट्स ज़रूर बनाइएगा। इतना मैं ज़रूर कहूँगा जितने बच्चे जुड़ चुके हैं उनसे, ठीक है। अगर वो वीडियो देख रहे हैं, बाकी और बच्चे जो पढ़ना चाहते हैं तो उनके लिए किस प्रकार से हम पढ़ाएंगे, क्या पूरा डेमो क्लास हम आज लेकर आए हैं। इससे पहले भी हमने डेमो दिया था क्रॉप आपका पशुपालन का, तो आप देख सकते हैं पुराना वीडियो। बाकी आज जो है आपका फसल उत्पादन का पहला चैप्टर है, इसके कुछ क्वेश्चन हम लेकर आए हैं जो कि बहुत महत्वपूर्ण है और आपको एक आइडिया लगेगा कि हम किस प्रकार से पढ़ाएंगे और किस प्रकार से आपको पूरी वीडियो हमारे एप्लीकेशन में मिलने वाली है, ठीक है ना। तो बच्चों, देर किस बात की, देर नहीं होना चाहिए। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक बन जाएगी, वहाँ से आप मोबाइल से ही घर बैठ के पूरी तैयारी कर सकते हो। बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट में आपको जरूर जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको पता है कि वहाँ पर भी बच्चों को ज़्यादातर बेवकूफ़ी बनाते हैं टीचर्स। आपको मालूम होगा बहुत सारी जगह, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा किसी टीचर का, किसी इंस्टीट्यूट का, पर इतना ज़रूर कहना चाहूँगा कि आठ आठ दस दस हज़ार, छः छः हज़ार, इतनी फीस, फीस बहुत ज़्यादा लेकर के और कहीं ना कहीं बच्चों से इतनी फ़ीस लेकर के और वो चीज़ नहीं दे पाते हैं जो चीज़ एक्चुअल में बच्चों को मिलना चाहिए। एक एक पॉइंट नहीं समझा पाते हैं। कई बार बस चिन्ह लगा दिए, गाइड्स में लगा दिए चिन्ह, लो ये याद कर लेना, बस इसको ये आएगा, ये फलाना ढिमका, इस प्रकार की चीज़ें वो करते हैं। ये मैंने अक्सर देखा है और बच्चों से सुना भी है। मैं जब पढ़ता था तब भी मेरे साथ भी यही हुआ है। खैर खैर जो भी हुआ, बाकी बाद में जिस प्रकार से हमने पढ़ाई की और आज आपको जिस प्रकार से दे पा रहे हैं, आज लगातार पाँच साल हो गए, पाँच साल से यूट्यूब चैनल पर आपको पढ़ाया हमने, वीडियोज भी हमने कई प्रकार के वीडियो डाले हैं पीएटी से संबंधित, ट्वेल्थ Agriculture से संबंधित। तो आपसे हम कहना चाहेंगे कि आज ये वीडियो देखें और पूरा तरीका समझें। आपको यदि समझ में आए तो ही आप हमारा कोर्स लें। देखो, हमारे लिए टीचर कौन सा बेस्ट है, जिसकी चीज़ें हमको समझ में आती हैं, ठीक है ना, वही हमारे लिए बेस्ट होता है। तो यदि आपको हमारे पढ़ाया हुआ समझ में आता है तो आप ज़रूर कोर्स को परचेज करें, ठीक है। तो अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें, आपके स्कूल के जो ग्रुप हैं उनमें ज़रूर भेजें इस वीडियो को। तो शुरुआत कर लेते हैं बच्चों।
तो बच्चों, सबसे पहले हम समझेंगे कि जल निकास होता क्या है। सब लोग जानते हैं कि खेत में भरे हुए फालतू पानी को बरसात के सीज़न में खेत में आवश्यकता से अधिक पानी जैसे भर जाता है तो हम लोग उसको कृत्रिम रूप से बाहर निकालते हैं। कृत्रिम का मतलब होता है किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा उस पानी को बाहर निकाला जाता है तो उसे हम जल निकास कहते हैं। सिंपल सी लैंग्वेज में आपको याद रखना है कि बरसात खेत में भरे हुए फालतू पानी को, फालतू यानी जो हमारे कोई काम नहीं आता है, अनावश्यक जो जल होता है वही आपका क्या होता है, फालतू पानी होता है। और कृत्रिम रूप से बाहर निकालना मतलब किसी व्यक्ति उसको हमारे द्वारा वो काम किया जा रहा है, मनुष्य के द्वारा उसको काम किया जा रहा है, तो इसलिए हम लोग कहेंगे कृत्रिम रूप से बाहर निकालना ही जल निकास कहलाता है। तो ये तो डेफिनेशन की बात है। आगे हम इसके उद्देश्य की बात करते हैं कि जल निकास हम क्यों करते हैं। तो पानी को बाहर निकाल, जल यानी पानी, निकास यानी निकालना, सीधी सी बात है। तो सबसे पहला उद्देश्य है बच्चों कि भूमि को दलदली होने से बचाने के लिए, भूमि को दलदली होने से बचाने के लिए यदि हम उस पानी को बाहर निकालते हैं तो हमारी भूमि दलदली होने से बच जाती है। कहने का मतलब क्या है कि दलदली का मतलब होता है कीचड़नुमा, दलदली का मतलब क्या है, कीचड़नुमा। देखिए, खेत में यदि पानी भरा रहा तो हमारी भूमि कीचड़नुमा हो जाए, और कीचड़नुमा हो जाएगी तो फिर हम उसमें कोई भी फसल अच्छी प्रकार से नहीं ले सकते, सिर्फ धान को छोड़ करके, ठीक है ना। तो हम उस पानी को इसलिए निकास करते हैं, उस पानी को हम इसलिए निकालते हैं कि भूमि हमारी दलदल होने से बच जाए। दूसरा हमारा उद्देश्य है कि कृषि क्रियाएं समय पर करने के लिए। आप बेटा अच्छी प्रकार से जानते हैं कि यदि खेत में पानी भरा है तो आप कोई भी कृषि क्रियाएं समय पर नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि पानी यदि भरा है ना तो आप जुताई कर सकते हो उसकी, ना कोई फसल की बुवाई कर सकते, ना निंदाई कर सकते, ना गुड़ाई कर सकते। तो कहने का मतलब है हम उस पानी को बाहर निकालने का हमारा दूसरा उद्देश्य यह होता है कि उसको पानी बाहर इसलिए निकाला जाता है कि जो भी कृषि क्रियाएं हैं, जुताई, बुवाई, निंदाई, गुड़ाई, वो हम समय पर कर सकें। तो निंदाई, गुड़ाई, जुताई, बुवाई जो भी है समय पर करने के लिए हम लोग उस पानी को बाहर निकालते हैं, इसलिए हम लोग जल निकास करते हैं। तीसरा पॉइंट है बच्चों, भूमि का वायु संचार बढ़ाने के लिए। आप जानते हो यदि खेत में पानी भरा रहा तो जो भी फसल हो वहाँ पे या जो भी आपकी भूमि में क्या होगा, वायु का संचार नहीं हो पाएगा, वहाँ पर हवा नहीं पहुँच पाएगी। आपको मालूम है कि यदि उस खेत में फसल है और थोड़ा बहुत भी पानी भरा है तो फसल जो होती है ना, वो आपको पता है पूरी तरीके से ख़त्म हो जाती है, ऐसा लगता है जैसे जल गई हो, है ना। आपने देखा होगा पीली पर करके फसल नष्ट हो जाती है यदि खेत में पानी भर जाए तो। ऐसा क्यों होता है आप जानते हो? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वो उनकी जड़ों को एयर नहीं मिल पाती, हवा नहीं मिल पाती। जब हवा नहीं मिल पाती मतलब ऑक्सीजन ही नहीं मिल पाती, सीधी सी बात है। जब ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो आपको पता है फसल पूरी तरह से सूख करके नष्ट हो जाती है। तो हम उस पानी को इसलिए बाहर निकालते हैं कि भूमि का अच्छी प्रकार से वायु संचार हो सके, वायु संचार बढ़ सके। नेक्स्ट है भूमि का तापमान सही रखने के लिए। आपको मालूम है कि यदि खेत में पानी भरा रहा तो पानी ठंडा होता है जनरली, तो आपको पता है कि भूमि का तापमान कम हो जाएगा, मतलब पूरा अनकंट्रोल्ड हो जाएगा, ये कह सकते हैं हम लोग। तो भूमि का तापमान सही रखने के लिए हम लोग क्या करते हैं, खेत से पानी को बाहर निकालते हैं। पांचवा आपका पॉइंट है भूमि को उपजाऊ होने, अनुपजाऊ होने से, इसको सही कर लेना आप लोग, आ लगा लेना, अनुपजाऊ होता है, उपजाऊ थोड़ी ना होगा। भूमि को अनुपजाऊ होने से बचाने के लिए क्या होता है बच्चों, यदि खेत में पानी भरा रहा, सपोज that खेत में पानी भरा रहा, तो क्या होगा मालूम है आपको, भूमि अनुपजाऊ हो जाएगी, मतलब उसकी जो फर्टिलिटी है ना वो ख़त्म है। अब आप कहोगे कि अनुपजाऊ मतलब आप ऐसे समझ सकते हो आपके खेत में अधिक समय तक पानी भर रहा, अधिक समय तक, तो जो भूमि है वहाँ पर क्या होगा बच्चों, उसमें लवण इकट्ठे हो जाते हैं, और लवण जैसे इकट्ठे होते हैं ना तो भूमि का जो पीएच होता है ना वो गड़बड़ हो जाता है। और हमारी भूमि के लिए पीएच चाहिए कम से कम छः से सात, और ज़्यादा समय तक यदि पानी भरा रहा तो कम भी हो सकता है पीएच और पीएच ज़्यादा भी हो सकता है, जिससे हम कोई भी फसल अच्छी प्रकार से नहीं ले पाएंगे। तो हम इसलिए पानी को बाहर निकालते हैं। हमारा उद्देश्य ये होता है कि हमारी भूमि अनुपजाऊ होने से बच जाए। ज़्यादा समय तक पानी बाहर रहने से भूमि अनुपजाऊ हो जाती है, उसमें फिर हम कोई फसल ले नहीं सकते। और क्यों नहीं ले सकते, मैंने बता दिया कि पीएच उसका गड़बड़ हो जाता है ज़्यादा समय तक पानी भरा रहने से। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छी प्रकार से समझ में आ गया होगा। जल निकास क्या है, जल निकास के उद्देश्य आपको मैंने क्लियर कर दिया होंगे, किसी भी छात्र को कहीं कोई समस्या नहीं आ रही। यदि आपको यह क्वेश्चन समझ में आ गया तो आने वाले क्वेश्चन आपको बहुत अच्छी प्रकार से क्लियर हो गए होंगे, हो जाएंगे, सॉरी हो जाएंगे। कैसा, क्योंकि क्वेश्चन ही ऐसा है क्योंकि एक ही क्वेश्चन पे पूरा चैप्टर टिका हुआ है, तो आप लोग देख सकते हैं कहीं भी कोई समस्या आपको नहीं आने वाली है। चलिए नेक्स्ट आपको शुरू करते हैं।
देखिए इस क्वेश्चन से आप लोग पूरा अंदाज़ा लगा सकते हो, पूरा आइडिया लगा सकते हो कि वो जो पहला क्वेश्चन है वो कितना मायने रखता है इस क्वेश्चन को कंप्लीट कराने में। ये कह रहे हैं जल निकास के लाभ या महत्व लिखिए। तो जल निकास यानी हम खेत में से पानी को निकाल दें, जल को निकास कर दें तो हमें क्या लाभ होगा, उसका क्या महत्व होता है। देखिए सबसे पहले तो वही सेम टू सेम है, भूमि दलदली होने से बच जाती है। अब आप सोच रहे होंगे सर वही का वही सेम टू सेम कह रहे हो आप, सेम टू सेम नहीं है। आपने नोटिस किया हो तो वहाँ पे क्या था, भूमि को दलदली होने से बचाना या बचाने के लिए, लेकिन यहाँ पर क्या है, भूमि दलदली होने से बच जाती है। मतलब वहाँ तो ऐसा करना था, ऐसा होना था, ऐसा करने के लिए हम ऐसा कर रहे थे, लेकिन ऐसा यहाँ पर क्या होगा, हो जाता है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? इसलिए लाभ या महत्व है। तो पहले क्वेश्चन को समझिए, इसके बाद आपको आंसर अच्छी प्रकार से देना होगा। भूमि दलदली होने से बच जाती है, सही बात है। यदि हम खेत से पानी बाहर निकाल दें तो हमारी भूमि दलदली होने से बच जाएगी, होगी कि नहीं बताइए? कीचड़ नुमा होने से बचेगी कि नहीं? बिल्कुल बच जाएगी, बहुत अच्छी बात है। दूसरा पॉइंट है बच्चों, भूमि में वायु संचार भी बढ़ जाता है। सही बात है, खेत से पानी बाहर निकाल दें तो भूमि में अच्छी प्रकार से वायु संचार भी बढ़ जाता है। ठीक है। तीसरा है, भूमि का तापमान सही हो जाता है। भूमि का तापमान सही हो जाता है, हम कह सकते हैं वो गड़बड़ नहीं होता है, नियंत्रण में रहता है। जनरली मैंने आपको बताया था कि खेत में यदि अधिक समय तक पानी भरा रहा तो बड़ी ये समस्या होती है कि तापमान कम हो जाता है और हम कोई भी फसल जो है अच्छी प्रकार से फिर नहीं ले पाएंगे, क्योंकि सबका अपना अपना विशेष टेम्परेचर होता है। भूमि की जुताई एवं बुवाई समय पर हो जाती है। सही बात है, यदि हम लोग उस पानी को बाहर निकाल दें तो बुवाई हो चाहे जुताई, मतलब सभी कृषि क्रियाएं हम लोग समय पर कर सकते हैं, समय पर हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि भूमि में से हमने पानी निकाल दिया। अब समय पर आप चाहे जुताई हो या बुवाई हो, हम लोग समय पर कर पाएंगे बड़ी अच्छे प्रकार से। पांचवा है बच्चों नेक्स्ट आपका, फसलें सड़ने गलने से बच जाती हैं। जी हाँ बच्चों, जो फसलें होती हैं वो सड़ने गलने से बच जाए। अब सोचिए अगर कोई फसल खड़ी है, मैंने आपको बताया था कि ज़्यादा समय तक यदि पानी भरा रहा तो उसको वायु नहीं मिल पाती। जब वायु नहीं मिल पाएगी, हवा नहीं पहुंच पाएगी, ऑक्सीजन, तो वो सड़ गल जाती है, फसल पूरी तरीके से नष्ट ही हो जाती है जनरली। तो यही है, तो अगर हमने उस पानी को बाहर निकाल दिया, पानी निकाल देते हैं हम लोग, जल का निकास कर देते हैं यदि उस खेत से, तो क्या होता है, जो फसल है वो सड़ने गलने से बच जाएगी। ठीक है, तो जल निकास के क्या लाभ हैं, उम्मीद करता हूँ बड़े अच्छे प्रकार से आपके क्लियर हो गए होंगे। ठीक है बच्चों, बढ़ते हैं हम लोग आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आगे बढ़ने से पहले एक बात मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा बच्चों, Agriculture के छात्र जो हमसे जुड़े हुए हैं, उनसे मेरा कहना है कि आप लोग बड़े अच्छी प्रकार से तैयारी करें, चाहे ट्वेल्थ के छात्रों या M P P A T के छात्रों या एग्रीकल्चर किसी भी एग्ज़ाम की आप लोग तैयारी कर रहे हों तो। आपके लिए हमारा यूट्यूब चैनल Agro Tech Study हर पल हर दम खड़ा हुआ है आपके साथ। बस आप लोगों का सपोर्ट होना चाहिए हमारे लिए। आपका सपोर्ट बस इतना सा चाहिए कि आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये मैं ऐसे आपसे उम्मीद करता हूँ कि जितना ज़्यादा यदि आप शेयर करोगे वीडियो तो उतना ज़्यादा छात्रों तक ये वीडियो पहुँच सकेगा। अपने मित्रों को ज़रूर दें, जहाँ आप जिस क्लास में आप पढ़ते हैं, जहाँ पर जितने भी छात्र हैं उनको हमारे यूट्यूब चैनल के बारे में ज़रूर बताएँ। अगर उनको कहीं कोई समस्या आती है तो वो हमसे बात भी कर सकते हैं, प्रॉपर बात कर सकते हैं। नंबर हम यूट्यूब चैनल में दे ही रखा है, हमने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है। यदि वहाँ पर भी नहीं मिलता तो हम वीडियो को लास्ट तक देखिए, लास्ट में मैं नंबर देता ही हूँ, है ना। इसलिए आप लोग जो है ना दूसरे छात्रों की हेल्प भी कीजिएगा, क्योंकि वही बात होती है, कर भला तो होगा भला। सही बात है, यदि हम किसी का भला करते हैं तो ऊपर वाला हमारे साथ ही बहुत अच्छा करता है, ये श्योरिटी है। यदि हम किसी के साथ अच्छा करें तो ऊपर वाला ज़रूर हमारे साथ कहीं ना कहीं अच्छा करेगा। वैसे आज का ज़माना पता है क्या है, हम किसी के साथ अच्छा करते हैं और वही व्यक्ति हमारे साथ दगा कर देता है, बुरा करता है। ऐसा होता है जनरली, ये दुनिया है ऐसी। आप उस व्यक्ति का छोड़िए, हमें इस व्यक्ति से, हमारा तो काम है किसी का भला करना, अच्छा करना, लेकिन हमें भरोसा रखना चाहिए अपने प्रभु पर, अपने भगवान पर हमको भरोसा रखना चाहिए, ठीक है ना। तो मैं बस इतना कहना चाहता हूँ आपसे कि दूसरे का भला करने में बिल्कुल भी आप लोग ना पीछे हटें। जहाँ आपको समय मिलता है तो आप वीडियो को शेयर ज़रूर किया करें, स्टेटस लगाएं, ऐसे मैं आपसे उम्मीद करता हूँ, ठीक है ना। और यदि आप हमारे जो Agro Tech Study का व्हाट्सअप ग्रुप है उससे जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे रखी है, आप वहाँ से व्हाट्सअप ग्रुप में भी जुड़ सकते हैं। और यदि कोई notes M P P A T twelfth agriculture के नोट्स अगर यदि चाहता है तो वह हमसे नोट्स भी प्राप्त कर सकता है, ठीक है। चलिए बच्चों, बढ़ते हैं अब हम लोग आगे। आगे हम बात करते हैं जल निकास की विधियों को समझाइए। जल निकास की जो विधियां हैं उनको दो भागों में बांटा गया है। सबसे पहले विधि है जल निकास की पृष्ठीय जल निकास। पृष्ठीय जल निकास क्या होता है? जब जल निकास की नालियां भूमि की सतह के ऊपर बनाई जाती हैं तो उसे पृष्ठीय जल निकास कहते हैं।
भूमिगत जल निकास है दूसरा, जब जल निकास की नालियाँ भूमि की सतह के नीचे बनाई जाती हैं तो उसे भूमिगत जल निकास कहते हैं। इसको गत कर लेना, भूमि और निकास क्या लिखा हो, गजल निकाय हो लिखा हो, इसको सही कर लेना, तो उसे भूमिगत जल निकास कहते हैं। तो इसको सही कर लेना थोड़ा सा। देखो बच्चों, मैं आपको पूरी तरीके से इसको समझाता हूँ, आप अच्छी प्रकार से इसको समझिएगा। पृष्ठीय जल निकास क्या होता है? जब जल निकास की नालियाँ, जब जल निकास की नालियाँ भूमि की सतह के ऊपर, मतलब जैसे ये भूमि है तो हम इसको पानी को अब निकालने के लिए दो विधियाँ निकाली उन्होंने, एक पृष्ठीय विधि और दूसरी आपकी भूमिगत। पृष्ठीय यानी ऊपर, भूमि की सतह के ऊपर जो नाली हम लोग बनाते हैं पानी निकालने के लिए, जो खेत में हमारा पानी भरा हुआ ना, उसको निकालने के लिए। वैसे हमारे इधर ये समस्या नहीं होती है, जहाँ पर ज़्यादा पानी रहता है वहाँ पर समस्या होती है, जहाँ पर ज़्यादा बारिश होती है वहाँ पर ये समस्या आती है। अब हम जैसे एमपी के निवासी हैं तो एमपी में ये समस्या बहुत कम है, ना के बराबर समझ लीजिए। समझ में आ रहा है ना? मैं आपको बताऊंगा कहाँ कहाँ पर स्थिति है। ज़्यादातर जो स्थिति है जो हमारे पूरब के राज्य हैं, पूर्व की जो स्टेट है, असम है, अरुणाचल है, आपका मिज़ोरम है, मेघालय है, इन राज्यों में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होती है क्योंकि वहाँ पर बारिश ज़्यादा होती है, ठीक है ना। जहाँ पर बारिश ज़्यादा होती है तो खेतों में और इधर उधर से चट्टान है, मतलब बड़े बड़े पहाड़ हैं, तो पानी जितना भी चट्टानों पर पड़ता है वो भी हमारे खेतों में भर जाता है। जब उन खेतों में भर जाता है तो उसको निकालने के लिए कहीं ना कहीं तो कुछ करना पड़ेगा। तो ये समस्याएं वहाँ पर आती हैं। हमारे यहाँ एमपी की यदि बात करते हैं तो समस्याएं आती हैं पर बहुत कम, ना के बराबर हम लोग कह सकते हैं, ठीक है ना। चलिए अब बात करें हम लोग तो पृष्ठीय जल निकास क्या है, आप लोग को ये बस इतना सा याद रखना है कि जब जल निकास की जो नालियां हैं अगर खेत की सतह के ऊपर बनाए जाएं, भूमि की सतह के ऊपर बनाई जाती हैं तो उसे पृष्ठीय जल निकास कहते हैं, ठीक है ना। इसके बाद है, अच्छा इसको सरफेस ड्रेनेज बोलते हैं, इंग्लिश में थोड़ा सा याद रखते हैं सरफेस ड्रेनेज। और सब सरफेस ड्रेनेज क्या होता है? जब जल निकास की नालियाँ भूमि की सतह के नीचे बनाई जाती हैं, भूमि की सतह के कहाँ बनाई जाती हैं? नीचे। अब आप सोच रहे हो नीचे, नीचे कैसे? अंडरग्राउंड बेटा, कैसे अंडरग्राउंड बनाई जाती हैं। अब आप ये भी दिमाग लगा रहे हो कि अंडरग्राउंड कैसे बनाते होंगे, ये सोचने वाला तो है, बिल्कुल सोच तो सकते हैं बच्चे, बिल्कुल सोच सकते हैं कि कैसे अंडरग्राउंड बनाता है। तो मैं आपको बस इतना आप इमेजिन कर सकते हैं कि एक एक मीटर लगभग गहरी नालियाँ खोदी जाती हैं और एक एक मीटर घेर के उनके नीचे या तो कोई पाइप डाल के या कैसे भी पत्थर डाल के जो भी करके उसका इसके मोटे मोटे पाइप डाल के, पतला पाइप से कुछ नहीं होगा, डाल के ही नालियाँ बना सकते हैं और कोई तरीका नहीं होता। तो उसे भूमिगत जल निकास हम लोग जनरली कहते हैं, ये ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। तो दोनों विधियाँ आपको समझ में आ गई होंगी, तो विधियों के बारे में तो आप बता दिया। अब बढ़ेंगे हम लोग आगे।
देखिए बच्चों, भूमिगत जल निकास के गुण लिखिए। भूमिगत जल निकास, मैं आपको अभी दोनों विधियाँ बताई आपको, एक पृष्ठीय जल निकास, दूसरा भूमिगत। सबसे पहले हम भूमिगत पढ़ रहे हैं, इसके बाद पृष्ठीय पढ़ लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। तो भूमिगत जल निकास के गुण का जो नालियाँ हम लोग अंडरग्राउंड बना रहे हैं ना, सब सरफेस जिनको बोलते हैं, सब सरफेस ड्रेनेज बोल सकते हैं, भूमिगत नालियाँ भी बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ड्रेन्स बोलो या ड्रेनेज बोलो। तो उनके गुण क्या हैं? तो देखिए, सबसे पहले तो यह है कि नालियाँ बार बार नहीं टूटती हैं, क्योंकि जब अंडरग्राउंड बनाई जाती हैं तो पक्की नालियाँ बनती हैं जनरली। पक्की नालियाँ बनेंगी, स्थायी नालियाँ बनेंगी, तो उनका गुण ये हुआ कि वो नालियाँ बार बार नहीं बनानी पड़ेंगी। सबसे बड़ा लाभ तो ये है, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि टूटती नहीं है सबसे पहली बात, तो इसलिए उनको बार बार नहीं बनाना पड़ता। एक बार बना दिया, काम खत्म, ठीक है। दूसरा ये है गुण कि भूमि कटाव की संभावना कम रहती है। भूमि कटाव की संभावना क्या रहती है बच्चों? बहुत कम रहती है। भूमि कटाव का मतलब क्या होता है आप सब जानते हैं कि पानी जैसे बरसता है तो पानी अपने साथ मिट्टी बहाकर ले जाता है, पानी अपने साथ मिट्टी बहाकर ले जाता है, उसे हम लोग भूमि कटाव कहते हैं। तो इसमें भूमि कटाव की संभावना नहीं रहती। क्यों? क्योंकि जो पानी निकलता है, जल का निकास होता है, वो क्या होता है, अंडरग्राउंड से होकर के पानी नालियों से होकर जाता है, ऊपर का कोई रोल वहाँ पर नहीं होता है। ये चीज़ आप अच्छी प्रकार से जानते हैं। तीसरा है, खेत में कृषि योग्य क्षेत्रफल भी कम नहीं होता। खेत का कृषि योग्य क्षेत्रफल भी कम नहीं होता। अब नालियाँ हम लोग अंडरग्राउंड बना रहे हैं, ऊपर तो कोई नालियाँ बन नहीं रही है, तो ऊपर तो जब कोई नाली नहीं बन रही है तो हमारा एरिया तो जैसा का जैसा रहेगा। कृषि योग्य जो क्षेत्रफल है, एरिया है, उस पर तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, वो तो कम होगा ही नहीं, क्योंकि अंडरग्राउंड अगर वही नाली हम लोग ऊपर बना दें तो भैया एरिया घिरेगा कि नहीं घिरेगा? बिल्कुल घिरेगा। लेकिन हम नाली कहाँ बना रहे हैं? अंडरग्राउंड बना रहे हैं, नीचे बना रहे हैं, सब सरफेस बना रहे हैं, तो क्या होगा, कृषि योग्य क्षेत्रफल पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। चौथा गुण है, कृषि क्रियाएँ करने में बाधा उत्पन्न नहीं होती है। कृषि क्रियाएँ करने में बाधा उत्पन्न नहीं होती, सही बात है। अंडरग्राउंड नाली बना रहे हैं तो ना तो हमको जुताई में प्रॉब्लम होगा, ना बुवाई में प्रॉब्लम होगा, क्योंकि नालियाँ तो नीचे हैं ऊपर से। अब बहुत सारे बच्चे सोच रहे हैं सर जुताई में तो दिक्कत आ सकती है, नालियाँ टूट सकती हैं, ऐसा वैसा। तो मैं उनको बता देना चाहता हूँ कि नालियाँ एक मीटर गहराई पर, एक मीटर तो हम जुताई कभी करते ही नहीं है, तो प्रॉब्लम नहीं आएगा, आप टेंशन ना लें, ठीक है। सिर्फ जहाँ से पानी इकट्ठा होकर के जाएगा वहाँ पर इस प्रकार का हॉल रखा जाता है थोड़ा सा, कि उसमें से पानी होकर के इकट्ठा हो रहा है, खासकर जहाँ निचला धरातल होता है वहाँ पर वो हॉल रखा जाता है जिसके द्वारा वो पानी होकर के निकल जाए।
नालियाँ बार बार नहीं टूटती, जिससे मरम्मत कराने की आवश्यकता भी नहीं पड़ती। सही बात है, पक्की नालियाँ होती हैं तो बहुत ही ऐसा कम चांस होता है कि वो नालियाँ टूटें, और जब टूटें, टूटती नहीं है तो मरम्मत मरम्मत का मतलब होता है दोबारा उनको रिकंस्ट्रक्शन कराना, दोबारा उनको बनवाना, तो उसको कराने की आवश्यकता होती नहीं है। तो ये आपके भूमिगत जल निकास के क्या होते हैं, गुण होते हैं। आपको अच्छी प्रकार से, बस गलती ये कर दी मैंने यहाँ पर, एक गलती की है क्योंकि मुझे पृष्ठीय नालियों के पहले गुण दोष पढ़ाने चाहिए थे, जिससे आपको और अच्छी प्रकार से, कोई बात नहीं है, थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए, मैं इसके बाद क्वेश्चन लेके आ रहा हूँ आपको अभी देख।